सी वक्थाउन सी वक्थाउन देखिए हमारी यूएसपी है आज एमवाईयल सी वक्थाउन से जनी जाती है सी वक्थाउन का कोई तोड़ी नहीं है और स्पेशली जो आजकल समय चल रहा है एक तो 45 डिगरी तक टेंपरिचर जाना शुरू हो गया है जौननुं की वरदीचर ज़ूर्द हमारी बाडी डैमीन वक्थाउन से जाधा वॉटामीन सी घया वश्यदी में नहीं होता है इस सोर्स विटामीन सी इन डिस वर्ल्ट पुरे विष्व में और इसके इलावा इसके नंदर विटामीन A बार्पूर्मात्रा मेँ होता है विटामिन E भरपूर मातरा में होता है, विटामिन B भी बहुत होता है, D भी होता है, K भी होता है. Sorry, विटामिन D इसमें लगबग नहीं होता है, पर इस आर्टिकल में में कच्छन लगता है, बट मेरी study कहती है, मैं उसके बात नहीं करूँगा. मतलब विटामिन K भी होता है विटामिन A जो है ये क्या करता है हमारी आईज को सुस्त रखने में मदद करता है बहुत सारे लोग जो हैं कहते हैं पीवी देखने से चश्मा लगता है ऐसा तो सारी दुनिया को लग जाए आजकल सब लोग फोन में गुसे होते हैं तो सभी चश्मिश हो जाएं मेरी तरह लेकिन ऐसा नहीं है आँखे खराब होती है विटामिन A की कमी से तो विटामिन A भी आपको बहुत अच्छा मिलता है यांसे विटामिन E की कमी से क्या होता है बालों में रूसी हो जाती है स्किन प्राब्लम्स होती है नाखुन कईयों के टूट जाते है तो जो भी आपके बालों की तुचा की और नाखुन की जितनी भी प्राब्लम्स है विटामिन E से जुड़ी होई है तो इसमें विटामिन E भी भरबूर मातरा में होता है आप किसी भी स्किन वाले बंदे को C वब्थान दे दीजे एक तो उसका विटामिन E पूरा हो जाएगा विटामिन A पूरा हो जाएगा विटामिन C जब उसको भरबूर मातरा में मिलेगा तो उसकी पुरानी से पुरानी स्किन की प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगा यह चमत का रहा है स्किन प्रॉब्लम हो लिवर इंफेक्शन हो यह लिवर इंफेक्शन को भी ठीक करता है किसी को स्टोन फॉर्मेशन हो तो कहते हैं जिसको स्टोन ज्यादा बनता हो आपके पूरे शरीर को अंदर से क्लीन करता है, क्लीन कैसे करता है, कि ये हमारी बॉडी की रोग प्रतिरोदक शम्ता इतनी Sehr сид क брik compliqué, कि बॉडी में कोई toxin, कोई virus, ये उतना ये बॉड लोगिया, कोई इतना शांदार बॉड़क्त शरी सक हुए, मैं जितना कहूं ना उतना कम है I am a great fan of C-buckthorn मैं अभी भी C-buckthorn नहीं पी रहा था मीटिंग में जब मैं मीटिंग में बैठता हूँ C-buckthorn पीता हूँ तो इसकी जो औरक वैल्यू होती है दोस्तों 70,000 औरक वैल्यू होती है ये एक scientific parameter होता है जिससे नापा जाता है कि product की रोगों से लड़ने की शम्ता की तो हर फल की हर सबजी की रोग प्रोतिरोतिक शम्ता होती है और अपनी category के अंदर सभी फलों के में अंदर अगर बात करें तो C-buckthorn की औरक वैल्यू सबसे अधिक है तो ये इस बात को प्रमानित करती है कि अगर वैक्टी नेमत रोग से C-buckthorn ले एक बच्चे से लेकर बुड़े तक किसी को भी आप इसको दे सकते 7 करने के लिए तो उनका जो रोग प्रोतिरोतिक शम्ता है immune system बहुत जादा strong हो जाए तो ये बहुत important product और मैं जितने भी लोग मिटिंग में हैं मैं उनको personally suggest करूँगा कि वो दिन के दिन में दो बार C-buckthorn जरूर लें चाहे वो कितना भी गर्मी में काम कर लें कितना भी बाहर काम कर लें I can promise you अगर आप regular C-buckthorn लोगे तो आपको कोई viral infection नी होगा जो पाई जाते हैं और किसी भी और फालिया सब्जी में ये चार ओमेगा एक साथ नहीं मिलते हैं आपको अलग-अलग sources से ओमेगा लेने पड़ते हैं अब सवाल है कितने लोग हैं जो फ्लैक्सीट का नियमेत इस्तावाल करते नहीं जो लोग vegetarian है वो फिश वैसे नहीं खाते मच्छी वैसे नहीं खाते जिसमें 3 और 6 पाई जाता है फिर अखरोट आजकल गर्मी है बहुत सारे लोग इसलिए नहीं खाएंगे कि बहुत गर्मी है अलिव ऑइल बहुत महेंगा होता है तो आम आज में उसका 7 नहीं करता है तो यह अलग-अलग sources हैं और बताना चाहता हूँ दुनिया के अंदर जिस भी चीज से आपको omega 3 या 6 मिलेगा या 9 मिलेगा 7 तो मिलता ही नहीं वो चीज़े बहुत महेंगी होगी प्रिश मेश्य महेंगी होगी अखरोट महेंगे होगी औलिव एल महेंगा होगा फ्लेक्षीट महेंगा होगा पर सी बग्तों का जब आप नियमे तर स्विश्त अमाल करेंगे तो 4 omega आपकी बड़ी को रेगल निलते रहेंगे और जिसकी रहे MYL नेटवरकिंग से